हेलो फ्रेंड हमारे यूटूब चैनल पर्फेक्ट सिग्नल में आपका बहुत बस्वागत है तो इस वीडियो में गाइस हम लेके आये हैं कंपनी का जो हमारा लावा फैन हीटर है उसके बारे में इसके इंबॉक्सिंग करने वाले ही इसमें कौन-कौन से फंक्शन दिये हुए हैं इसको कैसे यूज करना है सारी इंफर्मेशन इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ तो वीडियो के लास्त तक जरूर बने र कि यह रहा हमारा मेंसिंंट जो कि हमारा हीटर है और मुझे दबहे में इसके लव और कुछ नहीं मिला हुआ है एक से इसे इस से मैनूल स्वेडिय वरिरंटी काड़ मिल जा आते हैं तो इसको नदुन-साइड रखते हैं बात करते हैं अपने मियन आन्टिन zu u तो जैसा कि आप देख पा रहे हो वीडियो में यह रहा हमारा छोटा सा मीनी है मीनी हमारा रूम हीटर है जिससे कि हमारा यहां से आप देख रहे हो अच्छे से जो गरम हावा है वो हमारा आउट्लेट की तौर पर निकले गा और यहां पर बहुत सारे इसके कुछ फंक्शन आप बताती हूा तो आपको कुछ भाद्ध मोड्मोड से तो आप तो यहां जो हमें से हवा निकल ले लगाए तो ऽिए को हम अस्क्रेश्न कुछ फंक्शन के का रहे हैं prosecutors रह पको लतारा फारे में होavored आए में और हूंस Peng दर्श Shit को यहां उप ढ़र पर करते हैं कि यहां प गरम हवा के लिए हमारे यहां पर अलग से कड़ के सी अगर सींगल करते हैं तो थन फाल फीज्डा फेड मरेये निकलने क। वश्ण के में सब्सक्राइब तो शो колумत करते हमारा निकलत हमारी शाओर लिए अगर हम फालजू पर करते हैं तो हमारा गरम हवा इस्टार्ट होगा निकलना अगर हम निकलना इस्टार्ट होगा और इस पर पॉस्ट मोड पर करेंगे तो हमारा जो हावा का जो स्पीड होगा वो थोड़ा स्लो होगा और यह जब डॉट डॉट पर करेंगे तो हमारा जो गरम हवा है थोड़ा और गरम न अगर हमें फैन का speed बढ़ाना है तो हम इस dimmer का use करें गे उसके लिए आपको इस dimmer को clockwise जैसे रोटेट करना होगा clockwise जैसे हम clockwise रोटेट करेंगे जो हमारी fan की speed होगी वो बढ़ती ही चली जाएगे और जैसे इसको हम anticonominais rotate करेंगे जो हमारी fan की की स्पीड होगी वह थोड़ी स्लो हो जाएगी तो यह जो हमारा डेमर देख रहे हुआ आप यहाँ पे यह हमारे फैंन के स्पीड के लिए दिया हुआ है और उपर में आपको दिखा दें यह आप देख रहे हो यह तोदिकर निकंडेगा ध्यान रहे जब भी आप इसे यूज करो जब भी इसको प्लग-ईन करो तो आपको यह जो ऊपर वाला जो देख रहे हो और नीचे वाला जो शिशन देख रहे हो यह हमेशा आपका फ्री होना चाहिए अगर आपको यह बंद हो जाता है ऐसे किसी चीज से ढग जाता है या फिर उपर का भ तब ही आपको यहां का जो हमारा गर्म निकलेगा वो निकलेगा अधर्वाइस यहां से हमारा हवा नहीं निकलेगा तो आई इसको सबसे पहले हम प्लग इन करते हैं देखते हैं हमारे एक ऐसे यूज करता है प्लग इन करने से पहले आपको इसके कोड के बारे में कुछ बता पहले भी वीडियो में मैंने आपको बता रखा है कि जब भी हमारा 500 वाट से ज्यादा का अगर कोई भी अगर हम प्रोडक्ट खरीते हैं तो इसमें जो हमारी स्विस्स दी होती है जो भी हमारी प्लग दी होईती है हमारी 3-pin सॉकेट ही दी रहती है तो इसको हम थोड़ा सा प पर करेंगे तो जो हमारी हीटर है बिल्कुल आप रहेंगी जैसे इसको करते है तो हमारी एर निकलेगी आज अब हम थोड़ा सा फैन मोड पर करते हैं जैसे हम दो अंदर का अप जो फैन देख रहे हैं वहारा स्टार्ट हो गया है आपको दिखा देते हैं कि अधिया हमारा प्रफ जाएगा जहें हमारे जो था फे जाएगी यह देखिये हमारे जिए जिए 2L हजार वाट होगा इसमें हमारे 1000 से 2000 वाट तक दिये हुए हैं अगर हम इसको first dot mode पे करते हैं तो हमारी जो power conjunction है conjunction है वो 1000 वाट होगा अगर हम इसको double dot पे करते हैं तो हमारे 2000 वाट power conjunction होगा तो अभी हमारे ये बिल्कुल ही गरम हवा निकल रहा है आपको बता दें इसके सामने की इसको पहले हम plug out कर लेते हैं यह हमारा अच्छे से जो heater है वो काम कर रहा है इसको पहले हम plug out कर लेते हैं उसके बाद जानते हैं इसके और feature of function के बारे में गुछ और भी बात जान लेते हैंगा जिसको में आप देखरों यहाँ पर हमारी स्प्रिंग वेगरा लगी हुई है वह हमारी बिल्कुल ही पूरी निक्रोम वायर की लगी हुई है जिसे हमारा हीट है वह अच्छा खासा हो जाता है निक्रोम वायर से ही और आपको बता दें क कि जो हमारा हीटर है वो इसमें हमको एक साल की वन येर की पूरी गैरंटी मिल जाती है वन येर के अंदर आपका ये जो हीटर जब भी कभी खराब होता है तो आप इसको सर्विस सेंटर मिलने जाके बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट इसको फिर से आप बनवा सकते हो और री यू मैंने आपको हर एक इनफॉर्मेशन दी अगर वीडियो में इसे लिलेटेड अगर आपको कोई डाउट रागया हूँ अगर इससे रिलेटेड आपको कोई कोशिन वेगरा करने हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्षिन में कर सकते हो और तो इसमें कुछ वैसा फीचर फ्रंक्शन दिया हूं नहीं है मैंने आपको सारा बता दिया चलते हैं फिर नेक्स वीडियो में मिलेंगे बाई बाई